कि आप देख सकते हैं, आज हम बनाने जा रहे हैं मटर के पराठे, जिसके लिए हमने मटर और नमक पानी में उबालने के लिए डाल दिया है। और इसे उबल जाने के बाद अब हम इसे ड्रेनर से सारा पानी इसका निकाल लेंगे और फिर इसको हम दरदरा पीस लेंगे किसी मिक्सर ग्राइंडर की मदद से, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। और अब हम एक पैन में ऑयल गरम करेंगे और ऑयल डाल लेने के बाद हम इसके गरम होने का इंतज़ार करेंगे और अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा हींग। हींग डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा जब क्रैकल होने लगेगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च बारीक कटी हुई, बारीक कटा हुआ अदरक। अब अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। और इसे अच्छे से भून लेने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे दरदरे पीसे हुए मटर को और अच्छे से हम इसको भून लेंगे, जिससे कि ये सारा फ्लेवर इसमें चला जाए मटर में। अब हम सूखे मसाले डालेंगे इसमें एक एक करके। सबसे पहले हम एक टेबलस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर डालेंगे इसमें। और साथ ही हम डाल रहे हैं एक टेबलस्पून गरम मसाला पाउडर और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम यहाँ थोड़ी सी और आमचूर ऐड कर रहे हैं फ्लेवर को बढ़ाने के लिए, एक टेबलस्पून। अब हम स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे।
दो से तीन मिनट इसे भून लेने के बाद इसमें हम धनिया पत्ती ऐड कर लेंगे।
और ये हमारे स्टफिंग तैयार है पराठे की। और अब हम पराठे के लिए आटा तैयार कर रहे हैं, जिसके लिए हमने आटे में दो से तीन टेबलस्पून ऑयल ऐड कर देना है और थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है, पिंच ऑफ़ सॉल्ट, और इसको थोड़ा मिला लेना है हमको आटे में। और इसे मिला लेने के बाद अच्छे से इसको आप देखिए पूरे आटे में मिला लीजिए। और अब जैसे कि हम नॉर्मली आटे को बनाते हैं वैसे ही पानी डाल के आप आटा गूँथ लें। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आटा हमारा लगभग बन के तैयार हो गया है। अब यहाँ जैसा कि हमने आटा तैयार कर लिया है, अब हम इसे ढक के छोड़ देंगे दस मिनट के लिए। और दस मिनट बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और दस मिनट रेस्ट में छोड़ देने के बाद हम इसमें ऑयल लगा के अच्छे से इसे एक बार और मिला लेंगे। अब हम जैसे नॉर्मली पराठा हमारा बनाते हैं, हम आटे की थोड़ी सी छोटा सा एक पार्ट लेंगे, उसको राउंड कर लेंगे और उसके बाद उसका कप शेप बना के उसमें हम स्टफिंग को डाल लेंगे। और अब आप इसको घुमाते हुए बंद कर लीजिए। और फिर इसको बंद कर लेने के बाद अब हम इसे बेल लेंगे अच्छे से प्रेस करके, जिससे कि ये निकले नहीं। ये देखिए जैसा कि हम यहाँ पे कर रहे हैं, आपके लिए एक पराठा हम पूरा बना के दिखा देंगे, जिससे बेगनर्स को आसानी हो बनाने में। और ये देखिए ये हमने बेल लिया है और अब हमने इसे तवे पे डाल दिया है। ये हमने पराठे को एक साइड से पलट लिया है सिक जाने के बाद। अब हम दूसरी साइड ऑयल ऐड करेंगे और इसको अच्छे से सेक लेंगे। जब ये एक तरफ से पूरी तरह सिक जाए उसके बाद हम इसको पलट देंगे और दूसरी तरफ सेकेंगे। देखिए।
जितना ऑयल आपको यूज़ करना हो, अगर आप कम खाते हो तो कम ऑयल यूज़ करें। और ये देखिए अच्छे से आप इसको पका लीजिए दबा दबा कर। और ये लगभग हमारा तैयार है मटर का पराठा। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट पे। दो से तीन बार सेक लेने के बाद। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें। फ्रेंड्स, हमें आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो हमारे चैनल अंकित ज़िला को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हरी चटनी के साथ इस मटर के पराठे को एंजॉय करें। Thanks for watching. तब तक के लिए bye friends, see you in the next video.